तो नमस्कार, colonel Ajay, CEO Ajayastromoneyguru, first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूँ। दोस्तों, आज 17 जून सन 2023 शनिवार। दोस्तों, आपको याद होगा हमने लगभग 4 से 5 दिन पहले आपको लगातार अपडेट दिए थे कि सरकार के ड्यूटी घटाने या बढ़ाने से फ़र्क नहीं पड़ेगा, खाद्य तेलों में तेज़ी अपेक्षित है। और गौरतलब है 31 मई के बाद और अब तक सोया तेल में निचले स्तर से लगभग 33% की शानदार रिकवरी हो चुकी है। जानिए पूरी रिपोर्ट विस्तार से। दोस्तों, Ajay astro money गुरु देश का पहला चैनल 42 commodities 5 मार्केट पर लगातार अपडेट और विश्लेषण देता है। दोस्तों, हम वर्तमान ही नहीं भविष्य का भी करते हैं सटीक आकलन। दोस्तों, हमने अपने सभी क्लाइंटों को और आप लोगों को भी समय समय पर चेताया था कि 15 मई के बाद कभी भी मूवमेंट धीरे धीरे बन सकती है और जून के में लगातार तेजी की संभावना बन रही है और ऐसा ही कुछ देखने को मिला 31 मई के बाद और अभी तक सोया तेल में शानदार रिकवरी हो चुकी है। अमेरिका में सूखे की बढ़ती चिंता से सीबोट सोया कॉम्प्लेक्स में तेजी शानदार दर्ज हो रही है और सीबोट सोया मील में भी बाईस दशमलव दो शून्य डॉलर बढ़कर शुक्रवार को चार सौ सोलह दशमलव चार डॉलर चार शून्य डॉलर प्रति टन पर बंद हुआ। सोया तेल का वायदा एक दशमलव दो छह सेंट की तेजी के साथ उनसठ दशमलव छह नौ सेंट प्रति पौंड पर बंद हुआ। इस सप्ताह सीबॉट सोया तेल नौ दशमलव एक शून्य प्रतिशत बढ़कर आठ दशमलव पाँच शून्य पर बंद हुआ। सोया तेल वायदा 31 मई के चौवालीस दशमलव पाँच तीन के निचले स्तर से लगभग 33% की शानदार रिकवरी कर चुका है। अगले दो सप्ताह तक अमेरिकी फसल क्षेत्र के अधिकांश हिस्सों में शुष्क मौसम बने रहने का अनुमान है। गौरतलब है कि हमने आपको मानसून के ऊपर अपडेट दिया था कि अल नीनो का इफेक्ट और financial astrology के मुताबिक जून का महीने के बाद कभी भी तेज गर्मी की संभावना बन सकती है और जो ये मानसून आने का अग्रिम अनुमान जो सरकार दे रही है ये भी डिले हो सकता है और ये विपरीत परिस्थितियां पैदा कर सकता है। दोस्तों, अमेरिकन सोयाबीन का उत्पादन इक्यावन प्रतिशत और जो है क्षेत्र जो है वो 13 जून तक समाचारों के अनुसार सूखे से ग्रसित होने के समाचार मिल रहे हैं। अर्जेंटीना का सोया तेल एफ ओ बी आठ सौ बयालीस डॉलर के निचले स्तर से लगभग 160 डॉलर प्रति टन तक सुधर गया है। सीबोट ने अपने जो रेजिस्टेंस लेवल है अट्ठावन दशमलव छः आठ ऊपर पर बंद हुआ है और पैंसठ के स्तर को आजमाने के लिए तकनीकी तौर पर के ऊपर भी खाद्य तेलों में तेजी की संभावना बन रही है। अमेरिका में ड्राई मौसम अल नीनो के प्रभाव से 2023 की दूसरी छमाही में खाद्य तेल और तिलहन के बाजारों को अब एक बड़ा इफेक्ट आ गया है। दोस्तों, याद रखिएगा कि अजय एस्ट्रो मनी ग्रुप देश का पहला चैनल है जो कि लगातार अपडेट और विश्लेषण दे रहा है। दोस्तों, आ, सरकारी सरसों की खरीद बहुत कम होने के बावजूद भी सरसों के दाम पिछले कुछ दिनों में लगातार सुधर गए हैं। न केवल सरसों अपितु सोयाबीन और पाम तेल के भाव में भी सुधार देखा गया है। सूरजमुखी तेल का में भी सुधार देखा गया है। खाद्य तेलों में कैस्टर सीड और मूंगफली के तेल में भी सुधार देखा गया है। दोस्तों, आपको याद होगा कि हमने आपको हमारे एक चैनल, अपने चैनल के माध्यम से सरकारी इंपोर्ट ड्यूटी खाद्य तेलों पर घटने का जो ऊपर असर आपको दिया था, वो सत्य साबित होता देखा जा रहा है। साथ साथ मानसून के ऊपर भी हमारे लगातार अपडेट आपको मिल रहे हैं। उम्मीद है आपका भरपूर इसका लाभ उठाया होगा। दोस्तों, याद रखिए, तेजी आने के बाद तेजी और मंदी आने के बाद मंदी कहने से कोई फायदा नहीं है। फायदा तभी है जब आप तेजी आने से पहले तेजी बोले और मंदी आने के बाद मंदी, मंदी आने से पहले मंदी बोले, क्योंकि तेजी आने के बाद यदि आप माल खरीदते हैं तो आप ऊपरी स्तर पर आप स्टक हो सकते हैं और मंदी आने के बाद आप माल बेचते हैं तो वो भी परेशानी का सबब बन जाता है। दोस्तों, जो भी हमारे पेड क्लाइंट्स हैं, याद कीजिए हमारा अग्रिम विश्लेषण आप लोगों को हमने एक से डेढ़ महीने पहले लगातार दिए हैं। दोस्तों, Ajayastromoneyguru ने सोयाबीन हो, सरसों हो या फिर तिलहन दलहन या मसाला, इस पर अग्रिम विश्लेषण आप तक पहुंचाया है। आने वाले एक से डेढ़ महीना क्या ये तेजी का रहेगा या मंदी का? याद रखिए कि जब तेजी बन जाती है उसके बाद और अधिक तेजी बनने के लिए बहुत से कारण दूसरे होते हैं और यदि समय पर यदि आप मुनाफा नहीं वसूल करते हैं तो परेशानियां बढ़ सकती हैं। तो दोस्तों, तिलहन दलहन मसाला कपास, इन सभी की विशेष रिपोर्ट के लिए करिए संपर्क। All the very best, good luck, happy trading.